नमस्कार रूबरू कारिक्रम में मैं ओमकसारा आप सभी का हर्दिक स्वागत और अबेनन्दन करता हूँ आज हमारे साथ हैं बिल्वडा के जिला प्रमुक शक्ति सिंग जी हाडा शक्ति सिंग जी की पहचान एक ऐसे युवा राजनेता की है जिनोंने अपनी स्वच एवं बेदाग छवी के सारे जिला बाच्पा में एक ऐसा मुकाम हासिल कर लिया है जिसे प्राप्त करने के लिए कई निष्टामान कारे करता भी अपने पूरी उम्र गुजार देते हैं 12 जनवरी 1986 को जनमें शक्ति सिंग हाडा मूलत है बूंदी जिले के लामबा खोह ग्राम के निवासी है इनके पिता का नाम मनोर सिंग जी जबकि माता का नाम प्रकाश कमर है शक्ति सिंग आज की तारिक में तो भले और भोले इनसान है लेकिन इसके ठीक उलट बचपन में ये बेहद शरारती थे इनकी उद्दंडता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जब शक्ति सिंग के परिजन इने इनकी इच्छा के विरुद्ध होस्टल में छोड़ने के लिए बूंदी से अजमेर जा रहे थे तबी ये तेज रफतार से दोड़ रही एमबेसेडर कार से कूद गए वो तो गनिमत रही जो इनकी जान जाने से बच गई किन्तु सीर में घंबिर चोट लग जाने और पेर में फ्रेक्चर हो जाने से इने कई मैने बिस्तर पर ही गुजारने पड़े भिलवाडा के MLV कोलेट से बिकोम करने के बाद शक्ति सिंग अपना खनन व्यवसाय संबालने के साथ ही सामाजी क्षेत्र में भी सक्रिय हो गए और क्षेत्री यूत ब्रिगेड एमम महरणा कुमबा ट्रस्ट से जुड़ कर समाज सेवा के कारे भी करने लगे वर्ष 2013 में जब कीर्ती बायसा ने मांडलगट से चुनाव लड़ा तब शक्ति सिंग ने भी उनके चुनाव प्रचार की बागडोर संबाली और वर्ष 2015 में जिला परिशद सदस्य चुने जाने के साथ ही ये भाजपा की राजनिती में पूर्ण रूपेन सक्रिय हो गए के लिए वर्ष 2016 खासा बागशाली साबित हुआ जब अनेक वरिष्ट जिला परिशद सदस्य होते वे भी इने मात्र 30 वर्ष की उम्र में भिलवाडा का दस्वा जिला प्रमुक बनने का सोभाग्य प्राप्त हुआ तो आईए मुलाकात करते हैं शक्ति सिंग जी आडा से रूबरू कारेकरम प्रम की जानना चाहूंगा कि भिलवाडा जिले के विकास में जिला परिशद के मादध्यम से क्या क्या विकास कारे हो रहा हैं जिला परिशत के माद्यम से जिले के हर गाओं को हर पंचायत को हम चोड़ते हैं उनकी मुल्बोत आफ शक्ताओं की जो कमी है वो जिला परिशत के माद्यम से हम पूरी करने की चिस्टा करते हैं जिला परिशत और सरकार के दोरा अभी 2015 और 2016 में एक के अंदर सरकार के दोरा आमेडमेंट हुआ और उसके दोरा DMFT एक संस्ता बनाए गई उसके अंदर के पिलवड़ा को जो मिलने वाली रासी है वो लमसम 400 करोड के आसपास के रासी जो पर एनम हमको मिलती रहेगी खनीज रोयल्टी के मादियम से हमने पूरे जिले की विकास के लिए अभी हमने एक बेटक हुई थी हमारी लास्ट उस बेटक के अदर हमने लगबग 350 करोड रुपे के परस्ताओं पारित की हैं उन परस्ताओं के मादियम से मुझे नहीं लगता कि जिले की जो रोड्स की जो समस्या है चाहिए वो इरिगेशन से रिगार्डिंग की समस्या हो एजुकेशन में हमने डिजिटल एजुकेशन को प्रात्मिक्ता दिये हर ब्लोग इस तर पर हमने इंडूर स्टेडियम की विवस्ता करी है और जिन स्कुलों में रमसा के तेद हमने उन से डिमांड करी है एमेलेज साबान जो हैं उन से हमने मांग की है कि आपके सेत्र में जिस विद्यालिय में कक्सा कक्स नहीं है या जिसमें खेल समगरी नहीं है और टोलेट्स वगरा नहीं है इस तरीके से हमने उनसे पूरा एक विस्तित रूप से पूरे जिलाई की विकास के लिए हमने उसमें वियुरसना तयार की है और मैं आपको विस्वास दिलाता हूँ कि आने वाले समय में पांच-छे मैनों में सारा पेसा जब धरातल पर लगेगा तो एक नया भिलवडा में देखने को मिलेगा तो इन विकास कारियों में जो जिलाई परिशद के सदस्ये हैं उनका किस प्रकार से योगदान रहता है देखिए सर जैसे मैं जिलाई परिशद पर मुख के नाते मेरा हर सेत्र में जाना नहीं हो पाता है तो हमने हर जिला परिशद सदेशियों को हमने के रखा है कि आपके शेत्र में जो कुछ भी आपको लगता है कि हमारे ये समस्या हैं चाहिए वो सड़क से रिगार्डिंग हो चाहिए बिजली से रिगार्डिंग हो चाहा इरिगेशन से हो, शिक्षा से हो, चिकित्सा से हो हमने सब सु कह रखा है कि आप अपने परस्ताओं हमें बेजिये और हम DMFT के माधियम से और जिला परिशद का जो फंड होता है SFC और TFC के माधियम से हम उसको पूरा करने की चिश्टा करते हैं जिला परिशद में कई वरिष्ट जिला परिशद सदस्य होने के बावजूद भी जो संगटन था उसने आपको वरेहता देते वे जिला परूंग बनाया तो इसके क्या करन रहे हैं देखे सर अब ये संगटन को क्या उचित लगता है और संगटन में हर चीज को ध्यान में रखते हुए इस तरीके का निर्णे लिया होगा जो मेरा पिछली बार जो हुआ था जब पीर चंजी सिंग भी साब बने थे तो उसमें मैंने भी परियास किया था और उसके बाद का जो कारेकाल रहा या उसके बाद में जनता से जो मेरा जुडाव रहा है तो मैं आपको बताता हूँ कि मेरी तरफ से मैंने जनता के साथ मैं हमेशा पोजिटिव रहकर उनका समझे का निरदारान किया तो मुझे लगता है कि इसी वज़े से उन्होंने मेरा चुनाव किया होगा तो कहीं ये जातिक गत जो समीकरन था उसको बिठाने का मामला था या दामोदर जी गवराल की प्रतियापकी जो निष्टा है उसका आपको परितोशिक मिला सर मैं ऐसा नहीं कह सकता हूँ भारतिय जनता पार्टी जाती वाद पर आदारित पार्टी नहीं है ये संगटन पर नहीं पार्टी है और संगटन और जो डिमांड जनता के परती है जो जनता की तरफ से आती है या संगटन जो सोचता है जो विचार करता है उसी के आदार पर निर्ने लिया जाते हैं मेरे समय पर हम 10-15 उमीदवार थे लेकिन जब पार्टी ने मेरा नाम ते किया तो उन्होंने सहर्च बिना किसी भेदबाव के या बिना किसी विरोध के उन्होंने मेरा सयोग किया तो इसा क्या कुछ आपको लगता है आपका किया करना इस वरह में अपको नहीं तरीके की बाते हैं और जो इस तरीके की बाते कर रहे हैं हो सकता उने मैं पसंदनी हूँ या उने भारते जंता पार्टी का निड़ने संगटन का जो निड़ने उने पसंद नहीं हो तो इस तरीके की बाते राज नीते माती रहे हैं कुछ दिनों पूर्व जो जिला परिशद की बेटक हुई थी उसमें खनीज लीज की हिस्सा राश्री को विकास मद में लेकर के और आपने कोई कठोर बातें कही थी और एक विदायक से आपकी जड़क भी हुई थी तो यह सारा क्या मामला था? जड़क की बात तो नहीं है मीटिंग चलती है तो विवाद होते हैं बात्चित होती है तो ऐसा कोई वो नहीं था लेकिन जो DMFT के जो रूल्स है उन रूल्स के मुझताबिक जो पेसा है वो पेसा डारेक्ट जहां खनीज परभावित से रहे हैं या इन डारेक्ट वे में ज इस तरीके का हुआ था कि हम वहां देना चारते हैं बेने का जो नियम और कायदे के साफ से है उसी साफ से हम पेसा का डिस्टिबिशन करेंगे इसमें ना कोई दबाव है ना कोई है इस पर रूलम मिटिंग जो है और जो पेसा है इस पर रूलम उसको डिस्टिबूट मांडलगड क्षेत्र जो है, वह पानी के लिया आज सार सब्ज है, और खनीज क्षेत्र होने के कारण से यहां पर रोजगारी की भी कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है फिर भी मांडलकट क्षेतर में इसा क्या है इसे कुछ दिक्कते हैं अपने को लगती है जिने दूर किया जाना आवशक है अगर मैं क्यों भोगोली की स्थिति से तो मांडलकट को हम दो पार्ट में बाढ़ सकते हैं उपर माल वाला जो पार्ट है वो खनीज की परचुरता की वज़े से वहां पर बहुत संभावना है व्यापार की रोजगार की सब भी हर चीज की और नीचे वाला जो एरिया है जिसको हम लाड़पुरा या मांडलकट तेश जो है उसको हम एकरिकल्चर बेल्ट मान सकते हैं जिसे जोजवा है जालिया है या बिगोद घटवाड़ा इस तरह का यह एरिया है तो यह एक अपने आप में संत्रे के बाग के रूप में विक्षित हो रहा है इस सेत्र में यहां पर कोल स्टोरेज यहां इस्तापित हो जाए और जो किशानों का में है संत्रे के रूप के बाजार के भाव कम हुए तो इसको इस्टोर करके फिर जब भी भाव आए उसमें वो देने तो एक तो हमारा ये पहला है फिर उसके बाद में जिस तरीके से उपरमाल की बात करें जहां पर खनी जो मैनिंग का एरिया है हमने रिको का डेवलोपमेंट किया और उसका उद्गा आज़े परियास है जो भी वहाँ पर भारती जन्ता पार्टी के जाननेता है परतिनिदी है उनका सब का ये परियास है कि जो काम रह गए हैं उनको हम पूर्ण करें तो इसे जो अब बता रहे हैं कि कॉल स्टोरेज है या और कुछ भी बनाने का था तो इसके अलाबा और क् सपना था किर्टी भाहिसा का जिनको जो नया विधाय कोई भी जो बनता है वो उसे पुरे करने के आस रखे देखिए सर जो भाहिसा ने चुनाओ के दोरां जो उन्होंने वादे किये थे वो 80 से 90 परसेंट तक वो पुरे कर चुके थे चाहिए वो रिको का हो चाहिए मांडलगड में रिको हो या बिजोलिया में रिको हो मांडलगड वाला अंडर प्रसेश चल रहा है सरकार के पास में हैं और बिजोलिया उन्होंने काम पुरा करा चुके हैं उसके बाद में उन्होंने जेत पुरा बांद का जो था काम उसमें फलड जो इस्तिती हुई थी उसमें तब उसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने माननिया मुख्यमंत्री जिससे साहिता बंगी और उन्होंने 21-23 कुरोड रुपे की साहिता हमें परदान भी करी एक बहु एक अपने आप में बहुत बड़ा काम था हमारे यहां से मांडलगट से सीवचरन महतरो साब जो यहां पर सीम रह चुके हैं पूर विदाएक साहब उन्होंने सब ने परियास किये लेकिन एड़ीजे केम ने खुला लेकिन बाईसाने अतक परियास करके और उन्होंने अभ प्रणाली जो है उनको नया जल्दी और सुलब मिलेगा इस होज़े से यह जो काम बाईसाने किया जिससे जन्ता को लाब मिलेगा मंडल गड क्षेत्र की जो राजनिती है वो खनन माफियाओं के द्वारा भी प्रभावित होती है इसे एक आम धारना है तो आप खनन व्यवसाई भी है और साथी साथ एक राजनिता भी है तो इन दोनों गूमेकाओं का आप निर्वहन किस प्रकार से करते हैं खनन माफिया जैसे इस्तिती तो बिजूलिया में नहीं है लेकिन कुछ एक आद हो सकते हैं कि इस तरके की बाते हमारे सामने भी आती है और हमें देखने को भी मिलता है और माफिया अगर राजनिती को परभावित करे ऐसा मुझे नहीं लगता है क्योंकि भारते राजनिती माफिया अगर राजनिती पर हावी हो ऐसा मैंने कभी सोचा नहीं है और ना मैंने देखा है राजनिती में तो आप जो खनन वेउसाई के रूप में और जो भाजपा के एक राजनिता है तो उस रूप में इन दोनों भूमिकाओं का निरोहन कैसे करते हैं मेरे व्यापार से संबन्दित बात है तो मेरे चोटा भाई है मेरे फादर हैं वो सब बिजनिस को देखते हैं और वो ही देखते हैं उससे जब मेरा अदनीत में नहीं था उससे पहले में यह काम देखता था फिर चोटा बढ़दर एंबीए करके पुना से आया फिर वो डिखने लगिया तो म महांडर गल्ड क्षेत्र के अंदर जो उपचुनाव होना है उसमें संभावित प्रत्याशों में आप भी हैं तो आपने संगठन के समख्ष स्मयम को किस रूप में प्रस्तुत किया है जिससे कि वो आपको टिकेट दे सके हैं सरी एक बात तो मैं आपको बताओं कि मैंने सं जुनाव के लिए मैं प्रत्याशी हूँ या मैं उमिद्वार हूँ संगठन का जो निर्ने है और भारती जन्ता पार्टी का मुझे पुरा विश्वास है संगठन के उपर वो जिस भी उमिद्वार का चैन करेगी वो भारती जन्ता पार्टी के लिए एक अच्छा उमिद् सोचता है इस बारे में अभी जो अशोग परणामी आए थे तो अशोग परणामी के समक्ष दावेदारी आपने भी करी थी तो कहीं न कहीं तो आप चाह रहे हैं कि आप चुनाव लड़ें सर में एक बात बताना चाहूँगा आपको आप और हम समाचार पत्रों के मादेम से ये सोच रहे हैं कि दावेदारी परस्पूत कही लेकिन अगर प्रेक्टिकल अगर हम वहां मीटिंग की बात करें तो इस तरह के का मुझे नहीं लगता किसी ने भी वहां पर दावेदारी पेस की हो एक संगटनात्म के बेटक थी उपचुनाव से रिलेटेड उसमें संगटन के लिए जो भी बहुत इसतर तक की जो हमने समितियां बनाई हैं उन सब के बारे में निर्ने किया गया था और संगटन मजबूत बने इसे तो परणामी साप पदारे थे और दावेदारी वाली यसी को इस्तिती नहीं थी किसी ने भी दावेदारी प्रसूत नहीं की तो आप के बारे में चाए समचार पत्रों के बाद्यम से चीज़ें आ रही हो या फिर क्षेतर में चर्चाएं चल रही हो कि आप विदायक भी बनना चाहते हैं मैं उस संतूस्ट हूँ और जो पार्टी नीने करेगी भारती जन्दा पार्टी जो संगतन जो नीने करेगा हम सब उसकी नीने के अनुसार काम करेंग है तो आप अभी अगर मालिजे पार्टी आपको दावित देती है चुनाव लड़ने के लिए और प्रतेश बनाती है तो जिला पर मुग रहते हुए आप किन मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे सर ये तो भवी से की बात हो गई है कि पार्टी सोस्ती है कि नहीं सोस्ती है लेकिन हमारा जो भी उमिद्वार होगा हम जिला परिशत के माद्यम से और पूर विदाएक साब ने जो हमारे बीच में काम की हैं विकास के जो काम की हैं जो पूर सीम दोरा भी नहीं किये गए थे ऐसे काम अन्य काम हैं जिसको हम जंदा के बीच में ले जाएंगे और उन कामों के बदोलत हम यह चुनाव लड़ेंगे तो वहाँ पर क्या मुद्दे अभी रहने के आपको संभावना लगती है देगे कांग्रेस के पास तो कोई मुद्दा नहीं है चाहे वो राजी सरकार से रिलेटेड हो या किंद्र सरकार से रिलेटेड हो कांग्रेस की रेड की एड़ी टूर चुकिए है आद मी आम जनता उनसे परिशान हो चुकी है भारती जनता पार्टी जो कहती है वो काम करती है जनता की घरीबों के हिट के लिए काम करती है हमने आपको का कि बाइसा कीर्थी कुमारी जी के द्वारा जो परियास किये गए आम जनता को देखके काम किये गए और जनता को उसे लाब मिले ऐसे काम किये गए तो हमारा तो मुक्यादारी यही है कि हमने चाहे वो किर्शी का सेत्र हो चाहे व्यापार का सेत्र हो किसी भी सेत्र में हम मानें चाहिए एरिगेशन हो इरिगेशन हो किसा भी सेत्र हो भारती जनता पार्टी ने अपना सरवत चुद देकर इस जनता के परती अपने गदाईतों को निबाया है और आगे भी निबाएगी है मानलकड़ में अब तक जो पंदरा चुना हुए है उसमें पांच बार जो सिर्फ इस्तानी विजायक चुने गए तो आपके लियास से वहाँ पर इस्तानी और बाहरी का मुद्दा वो कितना आवी रहना चाहिए देख ये डिसीजन जनता को करना है वो किस उमिदवार को पसंद करती है और किसको नहीं पसंद करती है सिफचरन मातुर साभ बाहरी निता थे CM थे जनता ने उनको पसंद किया और उनको साथ बार ML बनाकर जिसमें उनकों दो बार CM भी रह возможность उन्होंने पसंद किया अब आने वाले चुनाओं में जनता क्या पसंद करती है जनता का क्या रुक है ये जनता डिसाइड करेगी इसके बारे में मैं आपको कुछ नहीं कह सकता हूँ बिलवड़ा वासियों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे बिलवड़ा वासियों को मैं ये संदेश देना चाहूँगा कि हमारे बिलवड़ा जिला, चाहिए वो अधियोगी की सेत्र में हो, शिक्षा के सेत्र में हो, हर चीज में अपने आप में साधन संपन है हमें अपने वीचारों को, अपने आप के विक्तितु को, जन्ता की परतिक विक्ति की बात कर mira हूँ, एक उपर उठकर राष्ट के हित में जितना भी हो सके सम्भरपण करना चाहिए चाहे वो राद निती हो चाहे वो सेतर का विकास हो स्वाचता से regarding हो कोई भी ऐसे काम हो हमें अपने देश के परती और देश को देखना चाहिए और मैं तो जनता से अपील करना चाहूँगा कि ये जो आने वाला जो समय है मैं देश के परदान मंतरी जी के बारे में कहना चाहूँगा मुक्य मंतरी जी के बारे में कहना चाहूँगा जो मावल अभी जो देश का मावल विश्व के अन्य देशों के प्रती हमारे देश के प्रती जो बना है उस मावल को हमें आगे ले जाना होगा और हमें अपना खोया हुआ स्वाबिमान हमारा खोया हुआ सम्मान हमें वापस लाना होगा बिलवडाल चल के लिए आपने जो अपना कीमती समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद आपका, सैंक्यू वेरिमाद तो ये थे जिलाप्रमुक शक्ति सिंग जिहाडा जिनोंने अमारे प्रत्यक सवाल का जवाब अपने विनम्र स्वभाव के अनुसार बहुती सरलता वे सज्जनता से दिया इनसे बाचित करके ऐसा लगा कि राजनीती की कुटिल पेंतरे बाजियों से अभी ये कोसो दूर है और सच्चे माइने में आम जन की सेवा करना चाते है संयोग से जिला प्रमुग जिसा महत्रुण पद भी इनके पास ही है इसे में अब देखना ये है कि अपने कारिकल का सदूप्योग ये कैसे करते है केमरा परसन नारे इन्वेश्टों के साथ मैं ओमकसारा बिलवडाल चल के लिए झाल